Hello friends, welcome to Success Mantra. मैं हूं मोनिका गुलिया और आपके लिए नेक्स्ट क्विज लेकर आई हूं जो आपके हरियाणा के सभी एग्जाम्स के लिए तो इम्पोर्टेंट है ही, साथ ही जो स्टूडेंट एचसीएस के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं उनके लिए भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि मैंने प्रीवियस ईयर के भी क्वेश्चंस उठाए हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। डेली रात को साढ़े नौ बजे ये क्विज लाइव होता है, तो रात को साढ़े नौ बजे लाइव आ जाया कीजिए डेली। ओके, तो स्टार्ट करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। सिंधु सभ्यता का प्रमुख स्थल लोथल किस नदी के किनारे स्थित है? तो इसका आंसर क्या होगा? Bhogwa. Okay, option D is correct. Next, Haryana की जवाहरलाल नहर किस नहर से निकाली गई है? यहाँ पे नहर आएगा। ओके, तो किस नहर से निकाली गई है बताइए। पाँच सेकंड का टाइम है सभी के पास, जल्दी आंसर दीजिए। तो टाइम अप होता है। आंसर क्या होगा इसका? भाखड़ा। ओके, भाखड़ा नहर से निकाली गई है। नेक्स्ट है, हरियाणा गोवंश संरक्षण एवं गो संवर्धन एक्ट किस साल लागू हुआ? ये मैं आपको करा चुकी हूँ, इसका आंसर सोच समझ के दीजिएगा। सभी स्टूडेंट्स को मैंने डेट के साथ कराया था, तो दीजिए आंसर। यहाँ तो सिर्फ सन पूछा गया है, मैंने डेट भी बताई थी। ऑप्शन बी इज करेक्ट, दो हज़ार पंद्रह। नेक्स्ट है, हरियाणा में भिवानी टेक्सटाइल मिल की स्थापना कब हुई थी? आप बताइए कब हुई थी। इनमें से ये क्वेश्चंस ज़्यादातर प्रीवियस ईयर के हैं और काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो ध्यान से कीजिएगा एक एक क्वेश्चन को। ऑप्शन सी इज करेक्ट, उन्नीस सौ सैंतीस, उन्नीस सौ सैंतीस में भिवानी टेक्सटाइल मिल की स्थापना हुई थी। चलिए नेक्स्ट है फिफ्थ क्वेश्चन, हरियाणा की कौन सी नहर दिल्ली में ओखला नामक स्थान से यमुना नदी से निकाली गई है? दीजिए answer. Option A, B, C या डी। तो क्या होगा इसका answer? Option C is correct, Gurgaon नहर निकाली गई है। नेक्स्ट है, अंग्रेजी संसद में भारत सरकार अधिनियम कब पारित हुआ? तो अंग्रेजी संसद में भारत सरकार अधिनियम कब पारित हुआ? दीजिए आंसर। टाइम आप, क्या होगा इसका answer? Option C is correct, यानी कि अठारह सौ अट्ठावन। नेक्स्ट है, राष्ट्रीय कांग्रेस का अठारह सौ छियानवे का अधिवेशन किसके लिए विख्यात है? इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट जितने भी कांग्रेस अधिवेशन आप सभी को याद होने चाहिए। ओके, इसका आंसर क्या होगा? ऑप्शन बी इज करेक्ट, यानी कि पहली बार राष्ट्रीय गीत गाया गया। नेक्स्ट है, रविंद्रनाथ टैगोर ने नाइटहुड की उपाधि किस विरोध में वापस कर दी थी? एक तो आप ये याद रखिएगा, नाइटहुड की उपाधि किसको मिली थी? तो रविंद्रनाथ टैगोर को मिली थी। और अब उन्होंने किस विरोध में वापस कर दी थी? तो इसका आंसर क्या होगा? जलियांवाला बाग हत्याकांड। ओके, रविंद्रनाथ टैगोर को उन्नीस सौ पंद्रह में ब्रिटिश सरकार ने नाइटहुड की उपाधि से सम्मानित किया था, लेकिन जब तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस को जलियांवाला बाग हत्याकांड हुआ तो उससे हो, आहत होकर इन्होंने ये उपाधि वापस कर दी थी और, और लॉर्ड चेम्सफोर्ड को पत्र लिखा था।
Next, combination of hardware and software that allows communication and electronic transfer of information between computers is. आप बताइए क्या होगा इसका आंसर, ए बी सी या डी। टाइम आप, क्या होगा इसका आंसर है? ऑप्शन ए इज करेक्ट, यानी कि नेटवर्क, नेटवर्क कहलाता है। ओके, हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर का वो कॉम्बिनेशन जो अलाउ करता है कम्युनिकेशन को, ओके, और इलेक्ट्रॉनिक ट्रांसफर को। चलिए नेक्स्ट है, Bing is a web search engine owned and operated by. आप बताइए, option A Microsoft, B Yahoo, C Alphabet Inc, D Amazon. Time आप, इसका आंसर क्या होगा? ऑप्शन ए इज करेक्ट, यानी कि माइक्रोसॉफ्ट। ओके, नेक्स्ट है पेनक्रियाटिक हार्मोन्स हेल्प। अब बताइए पेनक्रियाटिक हार्मोन्स होते हैं जो, वो किस चीज़ में हेल्प करते हैं? दीजिए answer. Regulate blood sugar levels, regulate appetite, stimulate stomach acid या ऑल ऑफ दी अबव। बताइए, टाइम आप, क्या होगा इसका answer? Option D is correct. Okay, यानी कि ऑल ऑफ दी अबव। देखिए, regulate blood sugar level, blood sugar को रेगुलेट करते हैं, रेगुलेट एपेटाइट, एपेटाइट को रेगुलेट करते हैं, स्टिमुलेट स्टमक एसिड, स्टमक में जो एसिड प्रोड्यूस होता है ना उसको स्टिमुलेट करते हैं। सारे के सारे ऑप्शन ठीक हैं। चलिए next, the father as well as the sons were mysteriously missing from the house. अब बताइए इसमें किस में एरर है या कोई एरर ही नहीं है? दीजिए आंसर जल्दी, टाइम अप। आंसर क्या होगा? अब देखिए वर को हम वाज में चेंज करेंगे, ऑप्शन बी। ओके, इसमें एरर है, वर को वाज में चेंज करेंगे। अब देखिए इसको वर को हम वाज में क्यों चेंज करेंगे, रीजन क्या है? When two subjects are joined by as well as, okay, the verb agrees with the first subject, यानी कि जब भी हम दो सब्जेक्ट को ज्वाइन करेंगे एज वेल एज से, तो जो वर्ब होगी ना वो जो फर्स्ट सब्जेक्ट होगा ना उसके अकॉर्डिंग आएगी। अब इसमें फादर है ना जो, उसके अकॉर्डिंग वर्ब आएगी क्योंकि फर्स्ट सब्जेक्ट फादर है इसमें। ओके, तो वर की जगह पर क्या आ जाएगा, वाज आ जाएगा, क्योंकि फादर क्या है, सिंगुलर है, तो वर की जगह पर क्या आ जाएगा, वाज आ जाएगा। ठीक है, तो सिंगुलर के अकॉर्डिंग लग जाएगी। आई होप सबको समझ आ गई होगी बात, जिसको ना ही हो कमेंट बॉक्स में पूछ लेना, अच्छे से एक्सप्लेन कर दूंगी, अदरवाइज कल लास्ट में फिर से समझा दूंगी। नेक्स्ट, सालबाई की संधि किस युद्ध से संबंधित है? ऑप्शन ए प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध, बी प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध, सी द्वितीय आंग्ल मराठा युद्ध, डी द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध। आप बताइए क्या होगा इसका answer, option A B C या डी।
प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध, ऑप्शन बी इज करेक्ट. प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध के बाद 17 मई 1782 को सालबाई की संधि पर हस्ताक्षर किए गए थे। इस संधि पर मराठा साम्राज्य के प्रतिनिधियों और ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के प्रतिनिधियों द्वारा हस्ताक्षर किए गए थे। ओके, इस संधि के द्वारा अंग्रेजों ने सलसेत और ब्रोच पर अपना नियंत्रण कायम रखा। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से मूर्धन्य व्यंजन कौन से हैं? आप बताइए इसमें से मूर्धन्य व्यंजन कौन से हैं? सोच समझ के आंसर दीजिएगा, डेली आपको एक्सप्लेन कर रही हूँ सारे के सारे व्यंजन को। तो क्या होगा इसका answer? Option C is correct. अब देखिए मूर्धन्य व्यंजन कौन से हैं? ट, ठ, ड, ढ, ण। जहां भी बैठे हो वहीं से बोल के देखिए जीभ कहाँ पर टच हो रही है, एक बार बोल के देखिए ट, ठ, ड, ढ, ण को बोल के देखिए सभी स्टूडेंट्स, जीभ कहाँ टच हो रही है? मुंह के अगले हिस्से में, है ना, ऊपर की तरफ अगले हिस्से में टच हो रही है। तो कौन से व्यंजन हो गए? मूर्धन्य व्यंजन हो गए। ओके, और अगर पीछे की तरफ टच होती तो जैसे बी वाला ऑप्शन है च, छ, ज, झ, इसमें जीभ देखिए पीछे की तरफ टच हो रही है, और ट, ठ, ड, ढ, ण इसमें आगे की तरफ टच हो रही है। तो पीछे की तरफ टच हो रही हो तब कौन से हो गए? तालवे हो गए। और आगे की तरफ टच हो रही है तो कौन से हो गए? मूर्धन्य हो गए। ओके, तो ट, ठ, ड, ढ, ण कौन से हो गए? मूर्धन्य हो गए, क्योंकि जीभ आगे की तरफ टच हो रही है। और च, छ, ज, झ बोल के देखिए जीभ कहाँ टच हो रही है, पीछे की तरफ हो रही है ना च, छ, ज, झ में, तो ये तालवे हो गए। ओके, तो बी और सी ऑप्शन तो क्लियर हो गया सभी को। क, ख, ग, घ, ड ये कौन से है? कंठे है, क्योंकि गले से आवाज आ रही है। और त, थ, द, ध, न ये कौन से हो गए? दंत है, क्योंकि दांत पे जीभ टच हो रही है। बोल के देखिएगा सभी, वीडियो को पॉज कर करके सभी स्टूडेंट्स, ताकि ये सारे के सारे व्यंजन आपको याद हो जाएं अच्छे से। नेक्स्ट है, परीक्षा में कौन सी संधि है? आप बताइए परीक्षा में कौन सी संधि है? दीर्घ संधि है, अयादि है, वृद्धि है या गुण संधि है? दीजिए आंसर सभी स्टूडेंट्स। तो option A is correct. Okay, दीर्घ संधि है। अब देखिए दीर्घ संधि क्यों है, डेली की डेली मैं सभी को बताती हूँ कि जब भी कभी बड़े आ का डंडा, बड़ी की मात्रा या बड़े उ की मात्रा आ जाए तो वहां हमेशा दीर्घ संधि होती है। दीर्घ का मतलब ही क्या होता है? बड़ा होता है। ओके, तो परीक्षा में कौन सी संधि हो गई? दीर्घ संधि हो गई। नेक्स्ट है, आगे पीछे में कौन सा समास है? आप बताइए, द्वंद्व समास है, बहुव्रीहि समास है, द्विगु समास है या कर्मधारय समास है? दीजिए आंसर। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन ए इज करेक्ट, यानी कि द्वंद्व समास। अब देखिए मैंने आपको कल भी यही कराया था और बताया था जब भी कभी हाइफन आ जाए या इस टाइप के शब्द आए, ऊपर नीचे आगे पीछे, अच्छा बुरा, ठीक है, सच झूठ, मतलब इस टाइप के क्वेश्चन आ जाए तो वहां पर हमेशा कौन सा समास होता है? द्वंद्व समास होता है। ओके, हाइफन से भी आप इसकी पहचान कर सकते हैं। तो आई होप क्लियर हो गया होगा। चलिए नेक्स्ट है synonym of distinctive. Option A different, B lively, C unable, D determined. आप बताइए सेवनटीन का आंसर क्या होगा? ए, बी, सी या डी? दीजिए आंसर। फाइव सेकेंड्स ओनली। तो टाइम अप होता है। ऑप्शन ए इज करेक्ट, यानी कि डिफरेंट। अब देखिए डिस्टिंक्टिव क्या होता है? विशिष्ट होता है, और डिफरेंट क्या होता है? अलग होता है। ओके, तो इसका सिनोनिम हो गया। चलिए बाकी के ऑप्शंस देख लेते हैं। लाइवली, लाइवली क्या होता है? जीवंत या फुर्तीला। अनेबल, अनेबल क्या होता है? असमर्थ, जो समर्थ ना हो। डिटरमाइंड, डिटरमाइंड क्या होता है? दृढ़। Next, antonym of extravagant. A developing, B wonderful, C disappearing, D economical. आप बताइए क्या होगा इसका आंसर? एंटोनिम बताना है, सिनोनिम नहीं। सो सोच समझ के आंसर दीजिएगा। फाइव सेकेंड्स खत्म होती है टाइम आप। आंसर क्या होगा इसका? इकोनॉमिकल, यानी कि ऑप्शन डी इज करेक्ट। अब देखिए एक्स्ट्रावेगेंट क्या होता है? जो खर्चीला हो, एक्स्ट्रा खर्च करे। और इकोनॉमिकल क्या होता है? किफ़ायती होता है। तो खर्चीला का उल्टा क्या हो गया? किफ़ायती। तो इसका एंटोनिम हो गया। चलिए बाकी के ऑप्शंस देख लेते हैं। डेवलपिंग, डेवलपिंग क्या होता है? विकासशील। वंडरफुल, वंडरफुल क्या होता है? अद्भुत। डिसअपियरिंग, डिसअपियरिंग क्या होता है? गायब होता हुआ। ओके, डिसअपियर होता है गायब, तो डिसअपियरिंग क्या हो गया? गायब होता हुआ। और इकोनॉमिकल मैं आपको बता चुकी हूँ किफ़ायती। चलिए next, idiom. The scientist worked for donkey's years to arrive at the formula. Option A a long time, B a short time, C like donkeys, D for few years. अब बताइए क्या होगा इसका आंसर? जल्दी आंसर दीजिए। वेरी गुड, सही आंसर दे रहे हैं ज़्यादातर students. Option A is correct. Okay, a long time यानी कि लंबा समय। अब डोंकीज ईयर्स का जो इडियम होता है वो होता है लॉन्ग टाइम यानी कि लंबा समय, यानी कि ऑप्शन ए इज करेक्ट. चलिए बाकी के ऑप्शंस देख लेते हैं। ए शॉर्ट टाइम यानी कि थोड़ा समय, लाइक डोंकीज गधों की तरह, फॉर फ्यू ईयर्स मतलब कुछ सालों के लिए। Next, one word substitution. A four footed animal. Option A tripod, B quadruped, C centipede, D double paired. आप बताइए ट्वेंटियथ का आंसर क्या होगा? ए, बी, सी या डी? जल्दी से आंसर दीजिए, ओनली फाइव सेकेंड्स।
Time up, option B is correct, quadruped. अब देखिए क्वाड्रप्ड क्या होता है? फोर फुटेड एनिमल, यानी कि चौपाया, चार पैरों वाला जानवर, उसे बोलते हैं क्वाड्रप्ड। ओके, चलिए बाकी के ऑप्शंस देख लेते हैं। ट्रिप्ड, अब देखिए ट्रिप्ड क्या होता है? फिसलना। सेंटीपेड सौ पैरों वाला, यानी कि कान खजूरा प्रजाति टाइप। ओके, डबल पेयर्ड क्या होता है? दोहरी जोड़ी। एंटोनिम ऑफ एस्चू, छोड़, इसका ये वो क्वेश्चन है जो कल मैंने आपसे पूछा था, जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना था। तो एस्चू का एंटोनिम बताना था, तो एंटोनिम क्या है इसका? कंज्यूम। ओके, एस्चू क्या होता है? छोड़ना या दूर रहना, और कंज्यूम क्या होता है? उपयोग में लाकर समाप्त कर देना, तो इसका एंटोनिम हो गया। बाकी की वोकैब भी मैंने हिंदी में लिख रखी है, वीडियो को पॉज करके देख लेना जिसको देखनी हो। अब ये आज का प्रश्न है जो आपके लिए है, इसका आंसर आपको नीचे कमेंट बॉक्स में देके जाना है, सिनोनिम ऑफ डेलेक्टेशन। नीचे कमेंट बॉक्स में आंसर देके जाएगा सभी स्टूडेंट्स, ए बी सी या डी, क्या होगा इसका आंसर। ओके, अब जो स्टूडेंट्स पुराने हैं, आई होप सभी ने अपने पुराने फ्रेंड्स को और सभी को बता दिया होगा क्विज फिर से स्टार्ट हो चुका है।
जो स्टूडेंट।
जितना हो सके वीडियो को शेयर ज़रूर किया कीजिए, ओके, और लाइक कर दीजिए वीडियो को। सभी स्टूडेंट्स वीडियो को लाइक ज़रूर किया कीजिए, और हाँ अपने सभी फ्रेंड्स को इन्फॉर्म कर दीजिए क्योंकि नोटिफिकेशन नहीं जा रही है, वीडियो काफ़ी टाइम बाद डलने लगी है, इसलिए तो आप ना अपने पुराने फ्रेंड्स को जहाँ भी मिले आपको, वो किसी भी चैनल पे या कहीं भी, तो उनको आप इन्फॉर्म कर दीजिए कि क्विज फिर से स्टार्ट हो गया, रात को साढ़े नौ बजे डेली लाइव आ जाए। ओके, और हाँ कमेंट्स करके ज़रूर जाएगा। Okay, bye bye, thank you, like share and subscribe. और हाँ जिसने सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना और साथ में बेल आइकन ज़रूर दबा लेना। Bye bye, thank you.